कल्योगी मानेगी प्रेमी के साथ मिलकर रचाता दुरूप का अपरण मुरदबाद के थाना मंजोलत चेतर में लगबग 10 दिन पूर्व हुए 5 साल की बच्चे दुरूप अपरण मामदे में आज पुलिस ने जो खुलासा किया उसमें एक कल्योगी माकी तस्किर समाज के साम सामने आ गई इस कल्योगी मानेगी अपनी प्रेमी के साथ मिलकर यह अपरण का खेल रच डाला था एसेस्पी ने आज आरोपी मां को उसके प्रेमी के साथ गिरफ्तार करते हुए पूरे दुरूप अपरण कांट का पटा शेफ कर दिया पुलिस की गिरफ्त में खड़ी य कुछ कहने से कत्रा रहे थे उसने बच्चे की जान की दुआई देत हुए मामले को उजागर ना करने की मांग मीडिया से भी की थी लेकिन पुलिस दबाव के चलते बच्चे को गाजियाबाद से बरामत कर लिया गया था लेकिन मुरदबाद SSP प्रभाकर चोधरी ने मीड तलंगाना में जाकर एक जिम खोलेंगे और शादी करके वहीं बच जाएंगे SSP प्रभाकर चोधरी के अनुसार आरोपी अश्पाक मोल्रोग से तलंगाना कहीं रहने वाला है और वे लगतार इसमाहिला के संपर्क में था वे वहीं गाड़ी लेकर अपरण प्रकरण में घ तो क्या इससे पहले आपके परिवार से नहीं किस तरह से आपने प्लानिंग मनाई ती आगे क्या करना था मतलब जो आपको कैसे सब्सक्राइब कि आपको बच्चे सुरक्षित आपको चिंदा थी बच्चे की नई दी चिंदा आपको मीडती की सुरक्षित रख्ड़क्रा एक अट आपकी कैसे क कहा रख रह पार कि काई में वीडियो नहीं भी किने तो में कुछ नहीं कि इस वार्ग मतलब हम आपने बजिनिस को लंगे और अपने बाबु को अबलंग से भूकरें तो शादी कुनने की स्वड़कर जाते हैं तो तीस लाग रुपे घर में कहां से आएंगे क्या प्लानिंग बनाई थी यह बताईए कि पैसे कहां से आएंगे आपके बाद आपका पती कहां से पैसे लिगाएंगे कोई आपने पहले तो जांकर जाएंगे मुदादाबाद में एक किड्नैपिंग मुई थी इसमें रैंसम कॉल आ रही थी तीस लाग की रंगदारी मागी जा रही थी छोड़ने के अबद में और इसमें हम लोगों ने अगले ही दिन बच्चे को साकुसल काजियाबाद से बरामात कर लिया था शुरू से यह सक्ता पुलीस टीम इसलिए जादा सतरकती की कहीं बच्चे का मरडर ना हो जाए क्योंकि इसमें फैमली के बहुत ही क्लोज लोग सामिल थे और लगातार सुचनाई लीग कर रहते कि डिनेपर तक बता रहते तो हम लोगों ने बहुत ही सतरकता के साथ इसमें काम किया जब इन्व असपाक है जो यहां तक आया था गाड़ी से आया फिर नोड़ा ले गया और फिर वहां पर बच्चे को छोड़ा था इसमें इन्वेस्टिगेशन के दौरां ये भी आया कि जो बच्चे की मा है फेस्बुक के जरीया असपाक के संपर्क में आई थी और लगातार इन लोग की प्लानिंग थी कि इनको पैसे मिल जाएंगे तो इसमें जो महिला है ये पैसे ले करके असपाक की पैसा उसको मिल जाएगा वो महिला के साथ चले जाएंगे लोग हैदराबाद महां रहेंगे वहां जिम भोलेंगे और एक दूसरे से शादी कर लेंगे ये इन लोगों की पूरी प्लानिंग थी, इसमें मा का रोल है, असफाक एक जो इनके प्रेमी हैं, तेलांगाना के रहने वाले हैं, अल्रडी पुलिश टीम ने 6-7 दिन पहले ही इनको तेलांगाना में अरेस्ट कर लिया था, सारे एविडेंस प्रतूट किये गया और इनको हम लोग 7 दिन के ट सारी प्लानिंग रची गई थी, और मार्च के महीने से यही चीज सुरू हो गया था, इसके बीछे वज़ा ये थी, कि महिला संतुष नहीं रहती थी अपने पती से, क्योंकि इनको प्रोपर्टी में भी कोई अधिकार नहीं मिला था, अपने नाना के यहां रहते थे, और इनके मौसी के पास पैसा है, और इनकी जो सासु है, उन्होंने भी ब्लॉट गेज के बारा लागुपे ले रहते हैं, बिल्कुल भी यह इन लोगों का उमीद नहीं था, कि पुलिस में मामला जायेगा, क्योंकि महीला ने एक भी बार चार गंटे होगे खिड्नेपिंग को कही न पुलिस में फोन किया न अपने पती को फोन किया था, पती जब वापस आया जयसे इसको पता चला कि बच्चा गायव है, तो इसने डूडा पुलिस में फोन कर दिया, पिल्स में से गा है, तो महीला ने जो इनके प्रेमिते उनको बता दिए और वहीं से रंसम कॉल गया था सेम वियो आईपी कॉल से महिला को मार्च के महिने भी कॉल किया गया है, ट्राइल किया जा रहा था कि ये कॉल लगता है कि नहीं लगता है, तो हमारे पास सारे 65B के सर्टिफिकेट सहीद, CCTV फूटेज सहीद, रिकॉर्डिंग सहीद, यहां पे होटल में जहां पे आक महिला खुद जा करके सुबह के समय उस गाड़ी में बैठी थी, फाइनल प्लानिंग वहां राम्रीला ग्राउंड में ही गाड़ी के अंदर उसके भी पोटोग्राफ से, इन लोगों अपने अपने पोटो भी केस बिलकुल किलियर है, बस यह जो घटना है, यह बहुत ही आ आख नाक कान जरूर को ले रखी कि ता कि कई कोई शमस्याना नहीं का, बैंक पुलिस को मुमाइल से कुछ वीडियो भी उपलब्द है, और इसमें डेटा भी रखे है, वीडियो में सारी चीजे हैं, जिस होटल में रखा गया था, बच्चे को पिज़ा ओर किया गया स्वि साव सिद्र सो फोटोग्राफ से मारे पास, इसमें 15 दिन की ट्रेनिंग जैसा महिला ने बताया, 15 दिन की प्रॉपर ट्रेनिंग दी गई थी, और वापस आने के बाद जब बच्चा वापस आ गया, तो फादर ने कई बार पूछा, कि बच्चे ने बताया है कि ममा ने इवन किसी भी वेक्ती को कुछ भी नहीं बताया इसके लाओ, प्रॉपर ट्रेनिंग इसके में तो वीडियो रिगॉर्डिंग मैंने बताया प्रेम संबंद का मामला था, तो जो भी इन्होंने रिगॉर्डिंग किया था, चुकि यह लोग लगातार एक दूसरे से कॉल के यह संपर्क में रहते थे, जैसे फेस्बूप पर वाटसप पर एक दूसरे की फोटो बेस्ती रहते थे था, उसी से हमें बहुत धेर सारी जब हमने सोस्यल साइट सब खंगालनी सुरू करी, उसे बहुत धेर सारे ऐसे अब्जेक्शनेबल फोटोग्राफ्स भी हमें बिले उसे भी शेयर किया गया था, साइध इनको चुकि वियो आईपी कॉल थी तो इनको यह बिल्गुल पता था कि पुलिस धूड नहीं पाएगी इस चीज को और कनेक्ट नहीं कर पाएगी, लेकिन यह जो भी इलेक्ट्रानिक मादमों का प्रयोग करते हैं तो उसमें बहुत स इस अफडेट मिला था, मैंने बताया कि दो एक मोबाईल इसके प्रेमी ने खरीद के यहां दिलवाया था, और सिम भी यहां से लिया गया था, वो महिला के पास मोबाईल था, उसी से वो लगातार जो भी गच्विदिया यहां पे पुलीस की हो रही थी, चुकि मेरे कैम का प्रेयाले से लोग बाहर निकले, तुरेंट बता दिया कि जो है, मीडिया और पुलीस में लग गई सब को जानकारी आ गई, तो इन्होंने रात में बच्चे को छोड़ने का टाय कर लिया था, कि पुलीस को जानकारी में आ गई, टीम सब जोगें जा रही है, लेकिन उस सम बागाइदे चपल अपल पहना के सारी चीज छोड़ा, प्रेमी मुरादाबाद प्रेमी आया था, दोबूर कंस कम तीन-चार बार आया है, इनके घर के बगल में रहा है, यह जानते भी है, इनके हस्बैक को भी है, तैंक्यू